नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विपुल, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। और इस वीडियो में जैसे आप देख सकते हैं, हम लाए हैं आपके लिए बजाज की नई पल्सर N160। इस बाइक के बारे में सारी कुछ चीज़ें जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस बाइक की माइलेज क्या है, इसकी कीमत क्या है, इसका performance कैसा है, ये सारी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं डिज़ाइन से। अगर आप डिज़ाइन को देखेंगे, आप देखेंगे कि N160 जो है वो काफ़ी हद तक N250 जैसे दिखती है और इसका ख़ास कारण यही है कि दोनों बाइक्स जो है अपनी जो चैसी है और इंजन का आर्किटेक्चर है वो शेयर करती है। ये दोनों बाइक्स काफ़ी सिमिलर दिखती है, सिर्फ इसकी इंजन कैपेसिटी जो है वो थोड़ी डिफरेंट है। सो, सामने आपको एक सिमिलर हेडलाइट क्लस्टर मिलता है जिसमें आपको बाई एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेंगे और एलईडी डीआरएल्स भी मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट फोर्क्स और एक 100 बाई 80 सेक्शन का टायर मिलता है जो 17 इंच अलॉयज़ के साथ पेयर किया गया है। इसमें आपको 300 mm का डिस्क ब्रेक भी मिलेगा जो कि dual channel ABS के साथ इक्विप्ड है। साइड में अगर बात की जाए तो आपको टैंक श्राउड मिलेगा जिस पे अच्छे ग्राफिक्स दिए गए हैं और इंजन बे जो है जहाँ पे 165 सीसी का इंजन आपको दिखाई देगा। ऑल्सो इसमें आपको एक अंडरबेली एग्जॉस्ट दिया गया है और जस्ट मैं आपको इंजन को फायर अप करके दिखाता हूँ कि ये बाइक साउंड कैसे करती है। तो ये था पल्सर N160 का एग्जॉस्ट नोट। पीछे की तरफ अगर हम आएंगे तो आपको एक 130 बाई 70 सेक्शन का रेयर टायर दिखेगा। इस पे आपको टायर हगर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको मोनो शॉक सस्पेंशन दिया गया है। अलॉयज़ यहाँ भी 17 इंच के हैं। इसमें आपको 230 मिलीमीटर्स के ब्रेक्स मिलेंगे जो कि इक्विप्ड है ABS के साथ। अभी ये बाइक जो आप देख रहे हैं इसमें आपको dual channel ABS मिलता है, लेकिन इसमें आपको एक और वेरिएंट मिलेगा जो थोड़ी कम प्राइस पे मिलेगा जिसमें आपको सिर्फ Single channel ABS मिलेगा। तो वो आपके लिए ऑप्शनल है अगर आप dual channel ABS लेना चाहते हैं। रेयर टेल लाइट्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको एलईडी टेल लाइट्स मिलते हैं। सिमिलर डिज़ाइन है N250 के जैसे और आपको रेगुलर बल्ब के टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे। सामने भी आपको बल्ब के ही टर्न इंडिकेटर्स मिलते हैं। सीट की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको एक स्प्लिट सीट मिल जाती है। अगर आप देखेंगे ये फेयरली लॉन्ग और वाइड है पिलियन के लिए। अगर स्पोर्टी बाइक्स की बात की जाए तो पिलियन सीट्स काफ़ी अनकंफर्टेबल होते हैं, लेकिन ये काफ़ी कंफर्टेबल लग रहा है और यहाँ पे अच्छे खासे ग्रैब हैंडल्स भी दिए गए हैं ताकि पिलियन राइडर जो है वो आगे स्लिप ना हो। राइडर सीट भी काफ़ी कंफर्टेबल है और आगे की तरफ टेपरिंग है ताकि आपको काफ़ी जगह मिले बाइक को हग करके चलाने के लिए, तो काफ़ी कंफर्टेबल ग्रिप आपको मिलेगी बाइक चलाते समय। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर सिमिलर है एकदम N250 के जैसे। बजाज ने इसको इन्फिनिटी डिस्प्ले का नाम दिया है और यहाँ पे आपको सारे टेल टेल लाइट्स मिल जाते हैं, एक एनालॉग टैको मिल जाता है, डिजिटल स्पीडोमीटर मिल जाता है और एक गियर पोजीशन इंडिकेटर भी यहाँ दिया गया है। फ्यूल गेज और न्यूट्रल लाइट्स आपको इस तरफ मिल जाएंगे। इसकी हैंडल बार भी काफ़ी अच्छी और शॉर्ट है। राइट साइड पे आप देखेंगे कि यहाँ पे एक इंजन किल स्विच है और इग्निशन भी आपको यहीं मिलता है। यहीं पे आपको एक हेडलाइट कंट्रोल स्विच भी मिल जाता है। लेफ्ट साइड पे आपको high beam control, turn indicator switch और हॉर्न दिया गया है। मिरर्स की अगर बात की जाए तो काफ़ी अच्छी मिरर्स है, ये काफ़ी वाइड है और अच्छा खासा व्यू देती है। जो रेयर ट्रैफिक आ, आ रहा है, आप पीछे का एक अच्छा दृश्य आपको मिल जाता है। फ्यूल टैंक ओवरऑल काफ़ी अच्छा और मस्कुलर दिखता है। ये जो प्लास्टिक के श्राउड्स है इसके कारण इसको काफ़ी मस्कुलर लुक मिलती है। यहाँ पे अच्छे खासे ग्राफिक्स भी लगाए गए हैं जो कि एक बेटर लुक देता है। और फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो ये चौदह लीटर का टैंक है और अगर कंसिडर किया जाए तो बजाज इसे एक Sports Commuter कह रहा है, उस हिसाब से ये फ्यूल टैंक आपको काफ़ी अच्छी रेंज देगा। सो, performance की अगर बात की जाए तो मैंने जैसे कहा बजाज इसे एक एंट्री लेवल Sports Commuter कह रहा है और ये एम्ड है उन लोगों की तरफ जो एक स्पोर्टी एंट्री लेवल बाइक देख रहे हैं और आपको इसमें performance भी काफ़ी अच्छी खासी मिलती है। इसका इंजन 165 सीसी का oil cooled DTSi unit है जो 16 PS power produce करता है 8750 RPM पे और 14.7 न्यूटन मीटर्स ऑफ torque ये आपको साढ़े छः हज़ार आर पी एम पे देगा। इन गियर स्पीड्स की अगर बात की जाए तो ये आपको 35 kmph पहले गियर में ले जाएगी, सेकंड में 60, थर्ड में 80 और फोर्थ में 100 के एम पी एच। और इंजन जो है काफ़ी स्मूथ रेविंग है, थोड़ा हाई रेविंग इंजन है। इसमें आपको कोई भी वाइब्रेशंस नहीं मिलेंगे up to ten thousand R P M। और जो मीट ऑफ द पावर, जो पावर बैंड है इसका, ये between seven thousand and nine thousand R P M है। इसके बीच में आपको बहुत अच्छी performance मिलेगी अगर इस पावर बैंड में आप बाइक को चला रहे हो। और अप टू 11,000 ये बाइक रेव करती है जो कि इसका रेड लाइन है। और between seven and nine thousand R P M आप बहुत आराम से क्रूज़ कर सकते हैं 80 टू 95 की स्पीड पे फिफ्थ गियर पे डाल के, और काफ़ी स्मूथ है। यहाँ पे आपको ज़्यादा वाइब्रेशंस नहीं फील होंगे और एक लंबी राइड के बाद भी आपको ज़्यादा थकान महसूस नहीं होगी। जो इसका सस्पेंशन है वो काफ़ी बैलेंस है सिटी और हाईवे राइडिंग के लिए, लेकिन ये थोड़ा स्टिफर साइड पे भी है, तो जब भी आप बड़े गड्ढों में या बहुत ही ज़्यादा ख़राब रास्तों पे चलाएंगे तो आपको थोड़ी दिक्कत ज़रूर महसूस होगी। इसकी handling काफ़ी अच्छी है क्योंकि इसका हैंडल बार जो है वो काफ़ी शॉर्ट है और एंगल्ड है towards the rider. Foot pegs भी इसके थोड़े रेयर सेट है, तो आपको एक स्पोर्टी स्टांस मिलता है जब आप बैठते हैं।
और उसी वजह से जो इसका मनूवरेबिलिटी है वो काफ़ी अच्छा है और ट्रैफिक में काफ़ी इजीली आप इसको मनूवर कर सकते हैं। इसके फुट पैक्स भी अगर देखा जाए तो नाइस एकदम अच्छे और ग्रिपी है और इसका रेयर फुट पैक भी काफ़ी इजी टू यूज़ है, जो ये इसका मैकेनिज़्म है काफ़ी स्मूथ है। माइलेज की अगर बात की जाए तो बजाज क्लेम करता है कि ये बाइक 48.5 kmpl का माइलेज निकाल सकती है, लेकिन हमारे टेस्टिंग में हमने देखा कि ये 41 टू 43 के बीच में आपको मिक्स्ड राइडिंग कंडीशन में माइलेज दे देगी, जो कि काफ़ी अच्छा है। 14 लीटर्स का फ्यूल टैंक आपको इसमें मिलता है, तो रेंज जो है वो काफ़ी अच्छी है इस motorcycle की। और ओवरऑल अगर देखा जाए तो एन एस वन सिक्सटी है जो कि इससे थोड़ी ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन एन एस वन सिक्सटी के मुकाबले अगर कंपेयर की जाए इसका इंजन जो है वो काफ़ी रिफाइंड है और काफ़ी स्मूथ है। तो अगर आप एक स्पोर्टी लुकिंग बाइक और जिसमें you know L E D lights लगे हुए हैं और काफ़ी अच्छे फीचर्स दिए गए हैं, अगर ऐसी बाइक आप देख रहे हैं तो आप एन वन सिक्सटी कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा इसके कंपटीशन में Apache R T R one sixty four V भी आपको मिल जाएगी और सुजुकी की Gixxer 155 भी। अगर एन वन सिक्सटी की प्राइस की बात की जाए तो इसका Single channel वेरिएंट आपको one lakh twenty two thousand eight hundred fifty four rupees में मिल जाएगा और dual channel A B S के साथ आपको one lakh twenty seven thousand eight hundred and fifty three rupees में आपको मिल जाएगा। इसकी स्टैंडर्ड वेरिएंट की अगर आप बात करेंगे तो ये एन एस वन सिक्सटी से थोड़ी सी चीपर है और approximately Apache R R T R one sixty four V की कीमत भी सेम है। सुजुकी की जिक्सर इस आ, में सबसे ज़्यादा महंगी है जो 1.34 लैक्स में आपको मिलेगी, तो उस हिसाब से इसकी प्राइसिंग जो है वो काफ़ी अच्छे से प्राइस की गई है और T V S Apache R T R one sixty four V को ये काफ़ी अच्छी टक्कर देती है। ओवरऑल ये बाइक किसे लेनी चाहिए? तो अगर आपको पल्सर एन टू फिफ्टी का डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा है, लेकिन आपको उतने ज़्यादा पैसे नहीं देने हैं जो कि बाईस हज़ार ज़्यादा है एन वन सिक्सटी से, और अगर आपको इतना बड़ा इंजन भी नहीं चाहिए तो आप इस motorcycle को कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आप मार्केट में एक एंट्री लेवल Sports Commuter के लिए है और आपके ऑप्शंस में अगर अपाची है, जिक्सर है और प्रॉबेबली एन एस वन सिक्सटी है तो, तो भी आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। सो ये थी बजाज की पल्सर एन वन सिक्सटी। और वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक बटन दबा दीजिएगा। बाइक के बारे में कोई भी सवाल है या कोई भी कमेंट्स है आपके, ज़रूर हमको कमेंट्स सेक्शन में बता दीजिएगा। सब्सक्राइब कीजिए Motoroids Hindi को, बेल बटन दबा दीजिए ताकि जब भी हम अपना नया वीडियो लेके आए आपको उसकी खबर सबसे पहले लगे। मेरा नाम है विपुल, लेता हूँ आपसे विदा, मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए rev hard, rev free and ride safe.